अपने बयानों को लेकर लगतार सुर्कियों में रहने वाले यूपी सरकारों कैबिनेट पंत्री ओम प्रकार्श राजबर एक बार फिर सिर्चर्चा में आ गए हैं। इस बार उपी राजबर मुस्लिमों से भूले नात पर जल चड़ाने की अपील करके चर्चा में आये। के बयान पर बड़ा विवाद हो गया है। दसल उपी राजबर ने कहा है कि मुस्लिमों को कावर यात्रा में शामिल हुपकार जल चड़ाना चाहिए। राजबर ने कहा कि बहुत सारे हिंदू हैं जो इसलाम को मानते हैं और तरकाहा पर प्रातना करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे मुस्लिम भी हैं जो कावर यात्रा के दौरान भगवान शिव की पूजा करते हैं। उपि राजबर ने बयान गंगा जमनी तहजीब को आगे बढ़ानी की सोच के साथ दिया था। और जिस तरह से ओपी राजपर ने बयान दिया उससे कहीं नहीं लगता कि वो किसी नए विवात को जन्म देना चाहते हैं। लेकिन राजपर की ये नसीयत कुछ मुलानाओं को खल गई। इस पर वो काफी भड़क गए और उने कहा कि मुस्लिमों को क्या करना चाहिए। इस पर उपी राजपर सुझाओ ना दें। ये जल चला आना भी एक तरीके से इबादत करना है, पूजना है। और इसलाम में ये नाजाइज है। इसलिए उनको इस तरह के मश्वरे नहीं देना चाहिए। कि जो शख्स इसका मुताहमिल नहों और जो उस मजभब में उसके मांग जिस मजभब का वो मानने वाला है, वो मजभब उसकी इजादब ना देता। तो पलट करके अगर कोई मुसल्मान उनसे कहे कि आप रोजा रखिए नमाज पढ़िए तो यह भी घलत होगा। अगर यह कहने लगए कि इश्वार और खुदा एग है तो तुम नमाज पढ़ना हो। मंत्री ओपी राजपर के बयान पर साधू संतों ने भी कड़ी नाराज की जुताई है। संतों का कहना है कि कुछ राजनितिक लोग ना समझी में ऐसी बयान बाजी करते रहते हैं। यह नेता लोग तो राजनितिक बोलते हैं, इनको सहूर भी नहीं है कि राजनितिक फाइदा के लिए भी क्या बोलना चाहिए। यह लोग तो बेशहूरी में बोल जाते हैं, उन प्रकास को ऐसा नहीं बोलना चाहिए। आला कि सावन के महिने में कई जगह से आपसी सोहार्थ बढ़ाने वाली तस्वीरें दिखाई दी। काशी से उजयन तक ऐसी तस्वीरें भी सामने आई हैं, जिसमें हिंदू और मुस्लिम मिलकर तेवार मनाते दिखे। बाबा विश्यनात की नगरी काशी में दर्चन और जलाविशेक के लिए आए कावडियों पौर मुस्लिम समाज के लुगों ने फूल बरसा करस्वागत किया था।